अरे यार franklin भैया, आज तो यार हम लोग बहुत ही छोटी छोटी मछलियां पकड़ पाए हैं। अबे हाँ बे franklin, इतने कम मछलियों की तो यार हम लोगों को $10 भी नहीं मिलने वाले। अरे यार चॉप, तो मैं क्या करूं, लगता है इस तालाब में बड़ी बड़ी मछलियां नहीं है यार।
अरे franklin भैया, इन मछलियों से तो यार हम लोगों को एक भी पैसे नहीं आएंगे यार।
अरे यार franklin भैया, इन सारी मछलियों को बाजार लेकर के बेचने से अच्छा है चलो ना इसे घर में ही यार पकोड़े बना करके खा जाते हैं। अबे हाँ बे franklin, बहुत दिनों से यार मछलियों की पकोड़े नहीं खाए हैं हम लोग, चलो ना इसे घर ले जा करके खाएंगे। अरे नहीं यार चॉप, इन सारी मछलियों को ले जा करके हम लोग बाजार में बेच देंगे, भाई साहब कुछ तो पैसे आएंगे ना हम लोगों के पास में। अरे franklin भैया, $10 भी नहीं मिलेंगे यार, आज तो आप बोले थे कि हम लोगों को मूवी दिखाने के लिए ले जाएंगे।
अरे हाँ franklin भैया, हम तो भूल ही गए यार, आज तो हम लोगों को मूवी देखने के लिए जाना था ना।
अरे यार shinchan, हम लोगों के पास में तो यार पैसे ही नहीं है। अरे यार franklin भैया साइड से चलो, पागल कुत्ता आ रहा है आपके बगल में। अरे हाँ यार shinchan, तू लोग मछलियाँ अच्छे से छुपा के रखना, खा जाएगा। अरे भाई साहब ये पागल कुत्ता नहीं यार, ये शेर है शेर। अरे भागो shinchan. अब franklin मेरे को बचाओ यार, मेरे को खा जाएगा। अबे चुप, भाग भाग भाग, हम ही लोग की तरफ आ रहा है यार शेर, भागो। अबे franklin तुम लोग को नहीं यार, मेरे को खा जाएगा यार, मैं कुत्ता हूँ। अबे चौप और shinchan जोर से दौड़ो यार और घर आ जाओ। अरे franklin भैया, आजकल तो यार हम लोग के घर तरफ शेर भी घूमने लगा है। अरे हाँ यार shinchan, मेरे को तो यार पता ही नहीं कि ये शेर आया कहाँ से। भाई साहब पूरे लाइफ में फर्स्ट टाइम देखे यार हम लोग अपने घर तरफ शेर। अबे franklin, मेरे को लगता है ना ये जंगल से भाग के आ गया होगा। अरे हाँ यार चोप, मेरे को भी लगता है। आज लॉस सैंटोस के जू घर से सारे जानवर भाग गए हैं। अगर इन जानवरों को कोई भी पकड़ करके लाता है तो उसे $10 मिलियन और एक डायमंड की सुपर कार दी जाएगी। अरे यार चैनल चेंज करो, टेंशन ही देते हैं ये लोग। अरे यार franklin भैया, कुछ तेरे को समझ में आया? अरे यार shinchan, इसमें समझने वाली क्या बात है। अबे franklin, मेरे को लग रहा है ना कि वो जो शेर हम लोग को दिखाई दिया ना भाई साहब, ये जू घर से भाग करके आया था। अरे हाँ यार franklin भैया, हम लोग को जू घर जाना चाहिए यार, वहाँ पे बहुत सारे पैसे दिए जा रहे हैं और डायमंड वाली कार भी। अगर इन जानवरों को अगर हम लोग पकड़ लेते हैं तो। अरे यार shinchan, तू क्या फालतू की बातें कर रहा है यार, जू घर जाना चाहिए, शेर को पकड़ना चाहिए। अबे हाँ बे franklin, हम लोग को जाना चाहिए यार, पैसे कमाने के इससे अच्छा मौका और कुछ नहीं हो सकता। अरे यार shinchan और चॉप, ये सब फेक न्यूज है यार, आजा फिर भी चल के देख लेते हैं कि चिड़ियाघर में आखिरकार चल क्या रहा है भाई साहब। अरे यार franklin भैया, ये रियल न्यूज है यार, आपको ये झूठी क्यों लगती है? अरे यार चॉप, अगर ये रियल न्यूज है तो तू जाएगा ना यार शेर पकड़ने के लिए जंगल। अबे franklin, मैं नहीं जाने वाला यार कोई भी जानवर पकड़ने के लिए। भाई साहब शेर से अगर मेरा पाला पड़ गया ना तो यार वो मेरा हड्डी पसली सब चबा के खा जाएगा। अरे यार चोप, तू टेंशन क्यों लेता है यार, कुछ नहीं होगा, हम लोग भी चलेंगे ना साथ में। ना बस shinchan ना यार, तुम लोग छोड़ के भाग जाओगे।
और franklin भैया भी मेरे को नहीं बचाएंगे यार, वो दूसरा कुत्ता खरीद के ले आएगा और हमको यार मरने के लिए छोड़ देगा, ना जाएंगे यार हम। अबे यार चुप, तू टेंशन क्यों ले रहा है यार, ये फेक न्यूज था। देख रहे हो यार चिड़ियाघर में कहाँ कुछ चल रहा है, सब तो शांत है भाई। अबे ये क्या, यहाँ तो बहुत सारे भीड़ लगी हुई है।
अरे यार franklin भैया लगता है सबको बता रहा है कि शेर पकड़ के लाओ।
अबे shinchan यहाँ तो बहुत सारे पैसे भी रखे हुए हैं यार, आजा आजा तुम लोग आजा। अरे ओ भाई साहब यहाँ क्या चल रहा है, इतने सारे पैसे क्यों रखे हो तुम लोग? अरे भाई साहब हमारे चिड़ियाघर से सारे जानवर भाग गए हैं, जो भी पकड़ के लाएगा उसे मैं ये $10000000 सभी पैसे दे दूंगा।
और यार अंकल डायमंड वाली कार भी बोल रहे थे यार आप लोग टीवी में।
अरे हाँ हाँ डायमंड वाली कार भी दूंगा मैं तुम लोगों को। भाई साहब एक और बात पूछनी थी, आपके चिड़ियाघर के जानवर काटते भी हैं क्या? अरे यार चुप, तू चलना, क्या फालतू के सवाल पूछे जा रहे हो यार, चलो जल्दी से पकड़ के लाते हैं। अरे हाँ हाँ बहुत ही खूंखार जानवर हैं, बच के रहना वरना निकल जाएगा तुम लोगों को। अबे यार franklin तुम्हें कुछ सुनाई दिया या नहीं यार? यार वो बोल रहा था कि बहुत ही खतरनाक जानवर है, निकल जाएगा। भाई साहब मैं तो नहीं जाने वाला।
अरे यार चुप, तू चलना, मैं भी तो जा रहा हूँ यार, पिंचन भी तो जा रहा है, तुझे कुछ नहीं होने दूंगा, आजा गाड़ी के ऊपर बैठ जा।
अबे franklin यार तुम लोग हमेशा मेरे साथ गलत काम करते हो यार, तुम लोग कार के नीचे भी बैठ गए और यार मेरे को ऊपर में छोड़ दे, यानी कि अगर शेर काटेगा तो मेरे को ही काटेगा। गाइस यार आप ही लोग बताओ ना यार, ये लोग गलत करते हैं या ना मेरे साथ? यार जल्दी से आप ना मेरे को सपोर्ट कर दो यार, प्लीज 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 मेरे लिए यार लाइक और सब्सक्राइब कर दो यार चैनल को, यार ये लोग मेरे साथ हमेशा गलत करते हैं।
अरे हाँ यार गाइस आज तो यार आपको लाइक करना ही होगा चोप के लिए, यार आज उसका जान बहुत ही खतरे में है, तो प्लीज यार चोप को लाइक और सब्सक्राइब कर दो जल्दी से।
देखो यार तुम लोग को मैं पहले ही बता दे रहा हूँ कि कभी भी कहीं से भी हमला हो सकता है, शेर चीता बाघ कोई भी जानवर आ सकते हैं, तो सबको चौकन्ना रहना और चारों तरफ देखते रहना भाई साहब, ठीक है, कि कहीं से भी कोई जानवर तो ना आ जाए ना। ओ भाई साहब इधर कुछ है क्या? अबे कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा यार मेरे को इधर भी। अबे franklin कौन सा गन लाए हो यार ये? अगर शेर सामने आ गया तो मारोगे तो मर जाएगा ना यार वो। अरे नहीं यार चुप, इससे बस वो बेहोश होगा यार, मर जाएगा तो यार हम लोग चिड़ियाघर में कैसे लेकर के जाएंगे? अबे यार तू मेरे को और क्यों डरा रहा है भाई? अगर नहीं बेहोश हुआ यार तो मेरे को टपका डालेगा यार।
अरे यार चुप, मैं तेरे को बचा लूंगा, तू टेंशन मत ले, तू ना ध्यान लगाकर सबको देख यार दाएं बाएं कोई कोई जानवर है क्या?
अरे यार shinchan मेरे को लगता है ना कि इस जंगल में एक भी जानवर नहीं आए हैं यार भाग करके। भाई साहब एक भी जानवर दिखाई नहीं पड़ रहा है यार मेरे को, उतना देर से ढूंढ रहा हूँ। अबे चुप, तू उतना पीछे क्यों रहता है यार, सामने आकर के रहना। अब franklin आ रहा हूँ यार, आ रहा हूँ, रुक जा रुक जा।
अरे यार franklin भैया अगर इस जंगल में नहीं मिल रहे तो चलो ना यार दूसरा जंगल देखते हैं।
अबे shinchan ये क्या है भाई साहब, थोड़े थोड़े तो मेरे को नजर आ रहा। अबे ये तो शेर है यार, shinchan मेरे को दिख गया है शेर।
अरे franklin भैया शूट कर दो।
अबे तुम लोग सब कोई मेरे पीछे पीछे आ जाओ, लगता है कि गोली लग गई है। अबे franklin तूने क्या कमाल कर दी भाई साहब, मैंने सोचा नहीं था कि यार तूने इतनी जल्दी शेर को मार डालेगा। अरे भाई साहब ये क्या है यार?
अरे यार franklin भैया लगता है शेर अपने साथ सभी बच्चों को लेकर के भाग गई थी जू से। देख सकते हो यार इसके चार पांच बच्चे भी हैं।
अरे हाँ यार shinchan तू ठीक ही बोल रहा है, चार पांच बच्चे, इतने सारे बच्चे यार अगर इस जंगल में बड़े हो जाते तो यार समझ सकते हो कि कोई भी जानवर को यार ये टिकने नहीं देता, सबको खा जाता ये शेर।
अरे franklin भैया शेर के छोटे छोटे बच्चों को यार हम लोग पालने के लिए घर ले चलते हैं।
अबे यार पिंचन क्या पागलों जैसी बातें कर रहे हो यार, ये शेर के बच्चे बड़े होकर के मेरे को ही ना खाएंगे। अरे यार shinchan तुम लोग एक काम करो, चारों तरफ फिर से लग जाओ दूसरे जानवर को ढूंढने के लिए। हमने अभी तक सिर्फ शेर को ही मारा है, और भी तो जानवर भागे हैं ना यार।
अरे हाँ यार franklin भैया सिर्फ एक ठो जानवर देने से हम लोगों को इतने सारे पैसे नहीं मिलने वाले।
अरे भाई साहब लगता है यार ये टेंशन खत्म ही नहीं होगा, सभी जानवर को अगर हम लोग नहीं पकड़ेंगे यार तो हम तो सेफ नहीं है। अरे चोप तू तब तक सेफ है जब तक मेरे हाथ में गन है, तू टेंशन मत ले। कोई भी जानवर मेरे को दिखाई देगा ना भाई साहब तो मैं उसे सीधे ठोक दूंगा। अबे यार franklin मेरे को तेरे से तो यार कम ही भरोसा है, तुम्हें तो अच्छी से गन भी चलाने नहीं आती है भाई साहब। अबे चुप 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 चुप, मुझे कुछ दिखाई दिया है। ओ भाई साहब ये क्या, ये तो जंगली सुअर है। अबे franklin जल्दी से शूट करो यार। अरे हाँ यार चुप आ जाओ तुम लोग सबको मेरे पीछे पीछे। लगता है यार गोली लग गई इसके ऊपर में और ये बेहोश भी हो गया है। आ जाओ भाई साहब, इसके कितने ही बड़े बड़े दांत है shinchan, तुम देख लो।
अरे यार franklin भैया इसके दांत तो यार सीधे पेट में ही घुसते हैं।
अरे यार shinchan हमने तो इसे पकड़ ली, लेकिन भाई साहब इन लोगों को होश आने से पहले जू तक पहुंचाना होगा हम लोगों को।
अरे हाँ यार franklin भैया अगर रास्ते में आ गई ना होश तो यार ये हम लोगों को कच्चा चबा डालेगा, जल्दी से चलो यार।
अबे यार franklin मैं तो यार ऊपर नहीं बैठने वाला, अगर शेर को होश आ गई ना तो मेरी हड्डी पसली भी नहीं छोड़ेगा, मैं यार नीचे ही बैठूंगा अभी। अरे यार चोप तुझे कुछ नहीं होगा, ये सभी अभी बेहोश है यार, तुझे कोई भी नहीं काटेगा, तू जाना ऊपर। अबे नहीं यार मैं नहीं जाने वाला ऊपर, भाई साहब बहुत ही खतरनाक जानवर है, देख सकते हो उसके दांत कितने बड़े बड़े हैं।
अरे यार franklin भैया चोप ठीक ही बोल रहा है यार।
अच्छा ठीक है shinchan, अगर तुम लोग सब कोई बोल रहा है नीचे बैठने के लिए तो भाई साहब आ जाओ जल्दी से, नीचे ही बैठ जाते हैं हम लोग सब कोई।
अरे franklin भैया गाड़ी जरा जोर की चलाना यार, इतने खूंखार जानवर देख करके तो यार मेरी भी फटने लगी है।
अरे हाँ यार पिंचेन गाड़ी जोर के ही चलाऊंगा, चल आ जा चोप, तुम वहाँ क्या कर रहा है?
अरे यार franklin भैया लगता है हम लोग घर पास यही शेर को देखे थे, जो हम लोग को दौड़ाया था काटने के लिए।
अबे shinchan ये वाली शेर नहीं थी यार, इसके साथ में तो पांच पांच बच्चे हैं, वो तो अकेला ही था यार। अरे यार shinchan तूने पीछे वाली सुअर को देखा है? भाई साहब कितनी ही खतरनाक वाली दांत है यार उसकी, जिसके पेट में भी घुस जाए ना तो उसका काम तमाम कर देगा यार ये।
अरे यार franklin भैया, शेर के पांच छोटे छोटे बच्चे हैं यार, एक बच्चा को हम लोग रख लेते हैं ना।
अरे हाँ यार पिंचेन, तूने क्या ठीक ही दिमाग लगाया यार, ये बड़ा होकर के हम लोगों के साथ में जाएगा यार कोई भी कार वगैरह चोरी करने के लिए। अबे franklin और पिंचेन तुम लोग पागल हो गए हो क्या यार, ये बड़ा होकर के हमको नहीं काटेगा क्या?
अरे हाँ यार franklin भैया, बड़ा होकर के तो यार ये चोप को ही निकल जाएगा।
अच्छा अच्छा ठीक है ठीक है यार, एक भी बच्चे को नहीं रखेंगे हम लोग। और सुन लो ध्यान से मैं जो तुम्हें बोलना चाहता हूँ, अगर जू का मालिक पूछे इन लोगों को कहाँ से पकड़ा तो बोल देना दूर की जंगलों से पकड़ करके लाया हूँ। भाई साहब बहुत ही खतरनाक था, चार पांच आदमियों को ये लोग खा गए हैं, फिर मैंने इसे गोली मार के पकड़ी है। ठीक है चला जा तुम लोग मेरे पीछे पीछे।
अरे यार franklin भैया, लेकिन हम लोग यार झूठ क्यों बोलेंगे?
अबे shinchan मैंने जितना बोलने के लिए बोला तू उतना ही बोलेगा, ठीक है? मैं क्यों झूठ बोलने के लिए बोल रहा हूँ ना, ये मैं तुझे बाद में बताऊंगा, चला जा।
अरे यार franklin भैया, सारे के सारे आदमी तो गायब हो गए हैं यार, सिर्फ जू का मालिक बचा है यहाँ पे पैसे लेकर के।
अबे यार shinchan लगता है सभी के सभी आदमी यार शेर को पकड़ने के लिए जंगल तरफ गए हैं।
अरे आओ बच्चे आओ, तूने जू घर के जानवरों को पकड़ लिए क्या?
अरे हाँ अंकल, आपके सारे जानवरों को मैंने पकड़ लिए। ये देख लो शेर और उसके साथ में बच्चे और ये बड़ा वाला सुअर।
अरे वाह, तूने तो यार एक कुत्ता भी पकड़ के लाया है, ये तो मेरे जू में नहीं रहता था। थैंक यू यार, थैंक यू.
अबे और टकले, मेरा नाम चौप है चौप, मैं कुत्ता नहीं हूँ और ये franklin मेरा मालिक है, समझा ना? मैं जंगलों के कुत्ता नहीं हूँ, मैं घर में रहता हूँ।
अरे वाह, ये कुत्ता तो बोलता है यार। ये देखो इतने सारे पैसे हैं, अब ये पैसे तुम्हारे हो गए सारे के सारे, $10000000 हैं।
अरे यार अंकल, आपने तो बोला था कि डायमंड वाली कार भी मिलेगी।
अरे हाँ बच्चे, डायमंड वाली कार तुम लोगों के घर पहुंच जाएगा, तुम लोग ये पैसे लेकर के चले जाओ अभी यहाँ से।
अरे अंकल, ये रहा हम लोगों का एड्रेस, जल्दी से यार डायमंड कार को हम लोग के एड्रेस में पहुंचा दो।
अबे franklin, सबसे पहले यार तुम मेरे को ये बताओ कि तुम यार जू में हम लोग से झूठ क्यों बोलने के लिए बोला था कि यार ये सारे शेर को हम बहुत ही दूर के जंगलों से मार के लाए हैं। अरे यार बुद्धू, तुम लोग सब के सब बुद्धू हो। अगर हम लोग ये नहीं बोलते ना कि ये हम लोग दूर के जंगलों से मार के नहीं लाए हैं तो यार वो हम लोगों को कम पैसे देता और बोलता कि जाओ इतना ही पैसे लेकर के तुम लोग यहाँ से फूट लो।
अरे यार अब समझ में आया मेरे को। गाइस यार अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक जरूर करना यार, और चैनल को सब्सक्राइब भी करते जाना।